BIHAR के मोतिहारी से दर्दनाक हादसे की खबर सामने आ रही है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, इन तस्वीरों में आप देखकर ये सोच रहे होंगे कि पुलिस प्रशासन और लोगों के बीच आखिर लड़ाई क्यों हो रही है। तो चलिए पहले हम आपको पूरा वो वीडियो दिखा देते हैं, उसके बाद इस पूरे मामले की जानकारी देंगे। आप पहले उस वीडियो को देखिए जिसमें ग्रामीण एक मोतिहारी के अस्पताल पहुंचे हैं, जहां पर वहां का नज़ारा काफी गंभीर हो चला है। तो देखा आपने किस प्रकार से BIHAR के मोतिहारी में तस्वीरें जो है वो सामने आई है। दरअसल शौचालय की टंकी का सेंटिंग खोलने के दौरान चार लोगों की मौत हो गई है। सेंटरिंग के दौरान बेहोशी की हालत में चारों को ढाका अनुमंडलीय अस्पताल लाया गया, जहां इनकी मौत हो गई। मोतिहारी में चार मजदूरों की मौत की खबर सामने आई है। स्थानीय लोगों ने इलाज में लापरवाही के कारण मौत होने का आरोप लगाकर अस्पताल में जमकर तोड़फोड़ भी किया है। आक्रोशित लोगों के हंगामे को देखकर चिकित्सक और चिकित्सा कर्मी फरार हो चले। हालांकि लोगों का गुस्सा शांत नहीं हुआ। बताया जाता है कि महावीर ठाकुर के निर्माणाधीन घर के शौचालय का सेंटरिंग खोलने के दौरान चार मजदूर टंकी के अंदर घुसे थे, जो एक एक कर बेहोश हो गए। बाद में ग्रामीणों ने सहयोग किया और उन्हें बाहर निकाला गया और इलाज के लिए ढाका अनुमंडलीय अस्पताल लाया गया, जहां उनकी मौत हो गई। मृतकों की शिनाख्त अब्दुल बकर, हसनैन अंसारी, वसी अहमद अंसारी और योगेंद्र यादव के रूप में किया गया। तो ये तस्वीरें BIHAR के मोतिहारी से सामने आई है, जहां ढाका थाना क्षेत्र में शौचालय की सेंटरिंग खोलने के दौरान चार मजदूर बेहोश हो गए थे। घटना ढाका के लहन ढाका मोहल्ले की बताई जा रही है। ग्रामीणों के सहयोग से बेहोश मजदूरों को आनन फानन में ढाका अस्पताल लाया गया, जहां चारों मजदूरों की मौत हो गई। ग्रामीणों का आरोप है कि अस्पताल में Doctor नहीं रहने के कारण इलाज के अभाव में चारों मजदूरों की मौत हो गई है। मजदूरों की मौत के बाद ग्रामीणों ने अस्पताल में जमकर हंगामा और तोड़फोड़ भी किया है। तस्वीरें आप देख लीजिए कि किस प्रकार से ग्रामीणों का गुस्सा साफ तौर पर देखा जा रहा है। इस पूरे मामले की सूचना मिलने पर मौके पर पुलिस प्रशासन व अधिकारी पहुंचे और आक्रोशित लोगों को समझाने की कोशिश की। हालांकि अस्पताल कर्मी किसी तरह वहां से जान बचाकर भाग गए। हालांकि कुछ लोग शौचालय टंकी खोलने के दौरान तो कुछ लोग नवनिर्मित बिल्डिंग का सेंटरिंग खोलने के दौरान गिरने से जख्मी होने के बाद इस पूरे मामले की मौत बता रहे हैं।